अब करेंगे पार्ट टू आपने कभी सोचा है कि डॉग मतलब की स्नाइपिंग मतलब की पॉटी करते वह अपने कभी डॉग को देखा है अब क्या मतलब क्या करता है आपको पता है यह क्या करता है अब करते हैं तो मैंने इसका अंसर लिखा था मेरी नोट बुक में मैं अब को अब भी लिखाता हूं येस आपने तो कभी कभार देखाओगा आई अफीन डॉग स्नाइपिंग हेर एंड देर विकॉस्ट डॉग मार्क इडिया विकॉस्ट इट एरिया बाइट इडिया बाइ वो अपनी अलग-अलग यूरिन होती है सब्ली डॉग की वो ट्राइ करते हैं स्मेल करने की यूरिन की वो यूरिन किसकी है और वो पॉट्टी से कर लेते हैं अपनी एरिया मार्क या फिर यूरिन पॉट्टी का मतलब लैट ट्रीन होता है अब हम हमारे क्वेशन सीरीज मे बड़ते हैं, in what way human being make use of special sense of smell dogs? देखी, मैं question फिसर रपीट कर जेता हूँ. तेशी, आपका answer है, this special sense of dog is used for human being for eating, for catching criminals and for detecting undesirable things. मैं जब ये पूरा हो जाएगा, तो मैं आपको एक बार इसकी photo दिखा दूँगा, आप स्क्रीनशोट लेके इसको अपनी copy में राइट कर लेना. When do you find sense of smell helpful to you? आपको कब लगा कि आपकी sense of smell करने की आपके लिए helpful होती है? तो इसका answer है, our sense of smell can be helpful to know the food has gone bad or not, helpful to avoid accident in case of gas leak, burning wires, etc. क्योंकि अगर gas leak होगा, तो आपको घर जल जाएगा, और अगर wire burn होगी, तो आपके साथ कुछ भी हो सकता है. Name the animal, would you not be able to buy their smell without seeing them? Yes, we can recognize, we can recognize, yes, we can recognize cow buffalo, but because the cow buffalo, because the bad smell of their body, but we cannot recognize the clean cow and buffalo, because they are not, they are neat and clean. हम जो गंदे गाओ होते हैं, जो एक दो दिन नहाएँ होते हैं, उनके बोड़ी कही गही जाते हैं, तो हम वो सारी गाओ को पैचान सकते हैं, बर अगर जो हमने उस दिन उसको नहला दिया, तो हम उस काओ को नहीं पैचान सकते हैं, बाकि सब अनिमल्स मेरे को नहीं पता हैं, आप कमेंट करके बता दे रहा हैं, राइट दा नेम और फाइव थिंग्स वो स्मेल यू लाइख और प्रफूम्स, रोज फ्लार, वेट सोई, जीला वो, मिट्टी, एंसन स्टिक्स, टेस्टी फूर्ड, कप्पूर, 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 जब जलता है तब बहुत अग्सी बूँगाती है, डिसकस, दू दा क्लोथ और फैमली मेंबर स्मेल, येस, माई ब्रदर क्लोथ स्मेल बिकॉस्टी दी नोट क्लीन अन नीट, मेरे भाईया के कपड़े बहुत गंदे और स्मेल दार होते हैं, क्योंकि वो एक दो हटों में एक ही दिन रहाते हैं, मुझे पता नीट वो ऐसा क्यों करते हैं, डिद यू एवर केम एक्रोस एडी स्मेल इंक्रावड़ेट प्लेस, बाइट स्मेल फॉर थर्टी मिनट जेना बास, बिकास्ट देर आर सम पीपर लाइक फार्म पूर परसंस एक्सेक्रावड़ेट, बिकास्ट देर नॉट बार्थ रयाट, वो नहाय नही थी इसलिए मेरो इसको इसमेल उन्ही के बगल की सीर पर बैठा था, इसलिए उनकी स्मेल में को बहुत गंदी लगी थी और और के कहते हैं मेरो को ट्रेन में भी बहुत बुरा लगा था जब एक आदमी मेरे पास बैठ गया था और ट्रेन भी तनी अच्छी साफ ने की गई थी आज और चैप्टर 1 पार्ट 2 पार्ट 3 जलनी रिरीज होगा पा लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए अब मैं आपको यह एक बार दिखा देता हूँ आप स्क्रीन शोट लेकर लिख लीजिएगा या फिर आप पॉस करके भी लिख सकते हैं मैं हर एक प्यजिकों सिर्फ से 10 मिनट के लिए दिखा रहा हूँ और यह आंसर आपको खुद से करना है यह भी आंसर खुद से करना है यह मेरे रिजन पर डिपेंट है और यह भी मेरे रिजन पर डिपेंट है यानि यह जो दो question है यह आपको खुद से करने है यह आपकी reason पर dependent होते है कि आपने कभी किसी कर ऐसे cross किया या फिर ऐसी family member तो मैं यह question को भी दिखा देता हूँ एक बाद अगर आपके बस book नहीं है तो कर नहीं है